अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप सभी लोग खैरियत से होंगे। इस वीडियो में सऊदी अरब की ज़रूरी खबरों के साथ साथ UAE की भी ज़रूरी खबरें रहेंगी, क्योंकि UAE ने जो है पूरे GCC में रहने वाले गैर मुल्कियों को जो है एक तोहफा दे दिया है। और UAE में जो लोग काम करने जाते हैं, अगर वो लोग विजिट टू एम्प्लॉयमेंट पे हैं तो इस केस में स्पॉन्सर लोगों पे जो बुलाती है कंपनी, उनके ऊपर जो है लाखों का जुर्माना लगने वाला है। जो लोग सऊदी अरब में बाइक राइडर के काम में जाते हैं उनके लिए थोड़ी टेंशन वाली खबर है, क्योंकि उनके लाइसेंस को लेकर के एक अपडेट आया हुआ है। और भी सऊदी अरब की ज़रूरी खबरें रहेंगी जो इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करने से पहले आप लोगों से गुजारिश करता हूं, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। फेसबुक इंस्टाग्राम पे अभी तक फॉलो नहीं किए हैं तो आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। आपके कुछ भी कंसर्न, डाउट ट्रैवलिंग के रिगार्डिंग रहे गल्फ कंट्रीज में तो आप मुझसे जुड़ सकते हैं। सबसे पहला एक अपडेट शेयर करना चाहूँगा जो कि कुवैत से है। कुवैत से एक अपडेट आई है कि कुवैत जो है पूरी दुनिया में सबसे सेफेस्ट कंट्री अभी इस समय माना जा रहा है। 2023 का ये सर्वे है और सर्वे करने वाले जो हैं वो हैं गोलप्स करके ग्लोबल सेफ्टी रिपोर्ट। उन्होंने एक रिपोर्ट बनाया है और उसमें बताया है कि सबसे सेफ जगह है रहने वालों के लिए, चाहे वो गैर मुल्की हों शहरी हों, सबसे सेफ जगह कुवैत है, कुवैत सिटी है। सऊदी अरब के बॉर्डर गार्ड लोगों को जो है कामयाबी मिली, क्योंकि बॉर्डर गार्ड लोगों ने चार लोगों को मरने से बचाया है। चार सऊदी नागरिक अपने बोट से कहीं मतलब समुंदर के सफ़र पे थे या मछली वगैरह कुछ भी कर रहे होंगे या कहीं पे घूम फिर रहे होंगे, उनका अचानक से जो है ब्रेक डाउन हो गया, यानी उनका जो है ख़राब हो गया बोट। अब वो डूबने वाले थे लेकिन उनको जो है बॉर्डर गार्ड ने बचा लिया। तो आए दिन ये मामला आपको देखने और सुनने को मिलता होगा कि चाहे जिद्दा की बात करें या फिर चाहे दमाम वगैरह की बात करें, जहाँ भी सी है वहाँ पे लोग जाते हैं घूमने फिरने, बोट रखे रहते हैं शौकिया। अब उसमें जो है कई कई बार ऐसा होता है कि उनके डूबने तक की नौबत आ जाती है। कई गैर मुल्की लोगों को भी बचाया गया, ऐसे जो है बचाया जाता है बॉर्डर गार्ड के द्वारा। एक सबसे अच्छी खबर यह है कि UAE गवर्नमेंट ने जो है एक अच्छा स्कीम निकाल दी, एक अच्छा वीज़ा सर्विस निकाला है। जितने भी गैर मुल्की हैं जो पूरे GCC कंट्री में रहते हैं, Saudi, Oman, Qatar, Bahrain, Kuwait, इन सब जगहों पे जो भी गैर मुल्की रहते हैं, वहाँ के इकामा होल्डर हैं, वहाँ के रेसिडेंट्स हैं, तो अब उन लोगों को जो है UAE आने के लिए 30 दिनों का वीज़ा मिल जाएगा। 30 दिनों का वीज़ा मिलेगा आसानी से और जो है उसको 30 दिन एक्सटेंड भी कर सकते हैं, यानी 30 दिन जो है बढ़ा भी सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा चीज़ है। ये जो UAE की डिजिटल गवर्नमेंट है उन्होंने अनाउंसमेंट किया है। सऊदी अरब के ट्रैफिक डिपार्टमेंट ने वार्निंग दिया है कि कोई भी गाड़ी, कोई भी कार अगर आप जो है बिना उस जगह पे पार्क कर देते हैं जहाँ पे पार्किंग अलाउड नहीं है, अब वहाँ पे पार्किंग अलाउड नहीं, आप अपनी गाड़ी पार्क कर दिए तो उन सब जगहों पे पार्क करने के एवज़ में ट्रैफिक आपसे 150 रियाल जो है हर्जाना वसूल सकता है। तो वहाँ पे अगर आपकी गाड़ी नो पार्किंग एरिया में खड़ी है तो ध्यान देने की ज़रूरत है, नहीं तो ये वायलेशन माना जाएगा और आपको जो है पैसे वहाँ पे भरने पड़ सकते हैं फ़ाइन के रूप में। मोटरसाइकिल चलाने वाले लोगों के लिए जो है एक काफ़ी ज़रूरी अपडेट है सऊदी अरब में। वायलेशन के चक्कर में बहुत सारे मोटरसाइकिल जो है सीज की गई हैं और जो उसके बाइक राइडर होते हैं उन राइडर लोगों के ऊपर भी कार्रवाई की जा रही है, क्योंकि उन्होंने ट्रैफिक का वायलेशन किया है, रूल्स एंड रेगुलेशन को जो है फॉलो नहीं किया है। अब इसके बाद से ट्रैफिक डिपार्टमेंट ने एक और कड़ा फैसला लिया है। उनको जो है ट्रैफिक डिपार्टमेंट के जो रूल्स हैं बाइक राइडर्स के लिए, उसमें कुछ चेंजिंग करना है और जब तक वो चेंजिंग नहीं हो जाता है लाइसेंस नहीं इशू होगा। अब जो भी लोग बाइक राइडर के काम में जा रहे हैं उनका फिलहाल टेम्पोररी लाइसेंस इशू करना बंद कर दिया है ट्रैफिक डिपार्टमेंट ने। लाइसेंस इशू नहीं हो जाएगा, नहीं होगा जब तक जो है एक नया फैसला नहीं ले लिया जाता है इस चीज़ में, क्योंकि बहुत ज़्यादा वायलेशन देखने को मिल रही है। हर हफ्ते में सैकड़ों मोटरसाइकिलें जो है वो जब्त हो रही हैं, लोगों के ऊपर कार्रवाई की जा रही है, बहुत ज़्यादा वायलेशन है। रियाद पुलिस ने तीन बांग्लादेशी नागरिकों को गिरफ्तार किया है। ये लोग जो है चोरी का काम अंजाम दे रहे थे। कॉपर के केबल्स, इलेक्ट्रिकल वायर, कहीं भी एक जो है वेयर हाउस था वहाँ से ये लोग चुरा रहे थे और चुरा के उसको इधर उधर बेचने का काम करने वाले थे। इन लोगों को अरेस्ट कर लिया गया। इसे लोगों को मालूम है कि चोरी का जो काम होता है उसका जो वहाँ पे अगर पकड़े जाते हैं तो कितना खतरनाक हश्र होता है, फिर भी लोग जो है कुछ ना कुछ चोरी करने ही लगते हैं, भैया चलो कर लेते हैं। दोस्तों वीडियो के आखिर में बात करते हैं, यूएई गवर्नमेंट ने एक और अनाउंसमेंट किया है जिसमें जो एमिरेटी हैं, जो कंपनी के स्पॉन्सर हैं, जो कंपनी के मालिक हैं, जो एम्प्लॉयर हैं, उन लोगों के ऊपर जो है लाखों का फाइन लगेगा। एक मिलियन दिरहम का फाइन बताया गया, एक मिलियन दिरहम का फाइन उन लोगों के ऊपर लगाया जाएगा। क्यों लगाया जाएगा कि अगर वो लोग किसी भी विजिट वर्कर को बुलाते हैं विजिट वीज़ा पे और वहाँ पे काम कराने लगते हैं, यानी बिना रेसिडेंसी वीज़ा के अब आप किसी से काम नहीं करवा सकते हैं। वर्क परमिट होना चाहिए, बिना वर्क परमिट के अगर काम कराता हुआ कोई भी स्पॉन्सर पकड़ा जाएगा तो उसके ऊपर एक दिरहम मिलियन का फाइन लगेगा। मिलियन, एक दिरहम मिलियन, मतलब इतना ख़तरनाक फ़ाइन है। फिर भी लोग आज भी ऐसा चल रहा है कि विजिट पे भी जाते हैं, फिर वहाँ पे जाके एम्प्लॉयमेंट करने का ये करते हैं, तब तक विजिट वाले पे काम कराते हैं। हालांकि अब ये हो सकता है कि ख़तरनाक कदम की वजह से धीरे धीरे जो है इन सब चीज़ों में कमी देखने को मिले और डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट वीज़ा कंपनी या एम्प्लॉयर दें आप और वर्कर बुलाएं। आज की वीडियो करता हूँ यहीं समाप्त, मिलते हैं ऐसे कुछ अगली वीडियो में। Thank you guys, thank you for watching.